हेलो दोस्तो, आज हम बात करेंगे पार्सियों और सिकों में धार्मिक सुधार की उन्नीश्वी शताबदी के मद्दे में उंबई में पार्सियों के बीच धार्मिक सुधार की शुरुआत हुई उन्होंने शिक्षा के प्रसार में खासकर लड़कियों है तु मैतपूर्ण बोमी का निवाई उन्होंने धार्मिक छेत में व्याप रोडिवादिता के खिलाफ अभ्यान चलाया वो लड़कियों की शादी, शिक्षा तता विशेश रूप से महिलाओ की समाज एक इस्तिती के संबन्द में पार्सी समाज एक रिवाजों के आदुन की करण की पहल की समय के साथ पार्सी समाज भारतिय समाज का सबसे प्रस्चात्य वर्क बन गया सिखों में धार्मिक सुधार उडनेश्वी सताबदी के अंतमे शुरू हुआ जब अमरिस्तर में खालस कोलेज की शुरुवात हुई सिंग सभा के प्रयासों वो बिटिस समर्चन से खालस कोलेज के साथना वर्ष 1872 में अमरिस्तर में हुई थी इन प्रयासों की परिणाम सरूप स्थापितिस कोलेज और स्कूल ने गुरू मुखी सिख शिक्षा और पंजाबी सहित्तों को समग रूप से बढ़ावा दिया वर्ष 1920 के बाद जब पंजाब में अकाली अंदोलन का उदय हुआ तो सिख सुधार अंदोलन ने गती पकड़ी अकालीों का मुख्य उद्देश्य उन गुरूदवारों या सिख ते तिस्थलों के संबन्द में सुधार करना था जो कि पुजारियों या महनतों के नियंतरण में थे जो उन्हें उपनी नीजी संपत्ती मानते थे वर्ष 1925 में एक कानौन पारत किया जिसने शिरोमनी गुरूदवारा प्रबंदक समीती को गुरूदवारे के प्रबंदन का अधिकार दिया तो यति कानी पार्षियों और सिखों में धार में एक सुधार की वेडियो पसंद आए वेडियो को लाइक करे, सब्सक्राइब करे और कमेंट जरूर करे